नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका bhavishya_coaching Shri Ganganagar के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज अपन बात करेंगे, आपने suchna_sahayak का एग्जाम दिया, आपने सिस्टम असिस्टेंट का एग्जाम दिया होगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने नहीं भी दिया है। अब बात आती है कि सर जो suchna_sahayak का पेपर है उसमें लगे कि थोड़े मार्क्स कम है, या अगर लगे कि सिस्टम असिस्टेंट के पेपर में भी मार्क्स मुझे कम लग रहे हैं तो मुझे आगे क्या करना चाहिए। ये कई स्टूडेंट्स के सवाल थे, तो मैंने कहा भी चल अपन बात करते हैं। और एक छोटा सा मेरा भी इसमें ये उद्देश्य था कि अपन बैच स्टार्ट कर रहे हैं computer instructor के लिए, तो दोनों ही बात हो जाए कि आपका अगर गवर्नमेंट जॉब का सबका ये टारगेट है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए और करना ही इसी क्षेत्र में है, तो देखो मेहनत और तो लगातार रहेगी जब तक फाइनल सिलेक्शन नहीं हो जाता। तो जितने भी साथी लाइव बैठे हैं, क्लास को एक बार लाइक कर देना, दोस्तों के साथ कर दीजिएगा शेयर। और अपन बात करते हैं आज के सेशन पर विस्तार से चर्चा करने वाले हैं कि कौन-कौन सी आगे भर्तियां हैं जिन पर अपन बढ़िया तरीके से टारगेट कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज क्या है, देखो जो आज का उद्देश्य है ना वो सिंपल सा है, बैच स्टार्ट करना है और बैच के बारे में इंफॉर्मेशन आपको देनी है। मेन तो पॉइंट है वो डायरेक्ट मैं आपको बता देता हूँ कि बैच स्टार्ट कर रहे हैं और बैच की इंफॉर्मेशन देने के लिए मैं आप सबके सामने आया हूँ। इससे पहले ये बैच क्या है इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि देखिए अभी जो चल रहा है साल ये है 2024। 2024 में आपके पास एक ऑप्शन जो कंप्यूटर सब्जेक्ट के बच्चे हैं वो है ia का था और एक एसए का था सिस्टम असिस्टेंट का, दो ऑप्शन। तीसरी एक आज नया नोटिफिकेशन आया है जूनियर instructor का, जूनियर instructor का। जूनियर instructor ये जो अपने कंप्यूटर लैब है, ये जो क्या है कंप्यूटर लैब होती है जो कोपा आईटीआई कॉलेज है उनके अंदर है, तो कंप्यूटर लैब के लिए एक पोस्ट आई है जूनियर instructor की, यानी कि प्रयोगशाला के रूप में जो instructor रखे हैं जूनियर instructor के लिए 2018 में ये पोस्ट आई थी। 2018 के बाद अब ये 2024 में इसका आज ही नोटिफिकेशन आया है। अब इसके अंदर क्या-क्या क्वालिफिकेशन है इसका मैं अलग से एक पूरा वीडियो बना दूंगा। इसमें मेन है कि अगर आपके पास है, जैसे मान लो टीचिंग लाइन में जाना चाहते हो तो आपके पास बीएड होना जरूरी है, बीएसटीसी होना जरूरी है। वैसे ही अगर आप इस भर्ती के लिए, केवल मैं इस जूनियर instructor कोपा वाले की बात कर रहा हूं, इस भर्ती के लिए अगर आपने फॉर्म अप्लाई करना है तो आपके पास सीआईटीएस का डिप्लोमा होना जरूरी है। सीआईटीएस की जानकारी आपको होनी चाहिए। पहला suchna_sahayak, दूसरा सिस्टम असिस्टेंट, तीसरा मैंने आपको बता दिया instructor. इसमें हो सकता है बच्चे बहुत कम हो।
हो सकता है कि बच्चे इस वाले पार्ट में क्या हो, कम हो, क्योंकि इसके अंदर जो उन्होंने क्वालिफिकेशन रखा है, एक ये मांगा है, एक इन्होंने साथ में क्या मांगा है, एक्सपीरियंस भी आपके पास होना चाहिए। एक्सपीरियंस की बात करें तो पढ़ाने का आपको आईटीआई कॉलेज के अंदर एक्सपीरियंस भी इन्होंने मांगा है। तो ये जो क्राइटेरिया है वो पूरे राजस्थान में बहुत ज़्यादा संख्या में बच्चे नहीं हैं जो फुलफिल करते होंगे। अगर आपके पास ऐसी कोई डिग्री है, सीआईटीएस आपने कर रखा है या आपके पास साथ में एक्सपीरियंस भी है और आपके पास पीजीडीसीए ऑल पीजीडीसीए है या एमएससी है, बीसीए है, बीटेक है, तो आप ये भी फॉर्म भर सकते हैं। आज नोटिफिकेशन आ गया, मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल देता हूँ इसकी पूरी जानकारी। अब अपन बात करते हैं इस वाले पार्ट के अंदर। इस वाले पार्ट की बात करें तो इस वाले पार्ट के अंदर हमारे पास 2024 में जो संभावित है, देखो मैं श्योरिटी के साथ कुछ भी नहीं कह रहा आपको, लेकिन 2024 के अंदर जो संभावित है वो एक तो क्या है, basic computer instructor है। Basic computer instructor है, इसके अंदर आप सबको पता है कि जो संस्कृत डिपार्टमेंट है उसके अंदर भी ये आने वाली है। और एक basic computer instructor की अगर बात करें तो जो कोपा वाले हैं, जो ये बता रहा हूं, ये तो इन्होंने निकाली है जूनियर instructor यानी कि कंप्यूटर लैब के लिए। और ये जो बीसीआई जो है basic computer instructor कोपा के अंदर अलग-अलग ट्रेड के अंदर आने वाले हैं, जिसमें कंप्यूटर का भी है, basic computer instructor भी पोस्ट है। कितनी संख्या होगी, देखो मैं बिल्कुल भी इन आंकड़ों पे नहीं जा रहा, बट ये भर्ती आने वाली है। कौन से साल की बात कर रहा हूं, 2024 की। उसके अलावा computer instructor की जो पोस्ट है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट में, इसके अंदर एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर भी आने वाली है। हो सके तो बहुत जल्द आ जाए, हो सके उसमें टाइम भी लग सकता है। ये डिपार्टमेंट का प्रोसेस है, डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है, अपने को अपना काम करना है। क्लियर है बात? तो मुझे लगता है कि तीन ऑप्शन आपके पास जो है, एक तो संस्कृत डिपार्टमेंट वाला, दूसरा जो कोपा के अंदर है, तीसरा एजुकेशन डिपार्टमेंट जो अभी पीछे बहुत बड़ी भर्ती हुई थी, 10,000 पोस्ट के आसपास जो थे वो भर्ती है। तो ये तीनों ऑप्शन मुझे लगता है कि आपके लिए है 2024 के लिए आप तैयारी कर सकते हैं। अब अगर computer instructor की बात करें, computer instructor की अगर बात करें और इसके सिलेबस की बात की जाए, इसका जो सिलेबस है अगर आप सही तरीके से पढ़ते हैं तो मुझे लगता है कि 6 से 8 महीने लगते हैं। 6 से 8 महीने का कंप्लीट सिलेबस है computer instructor का। 6 से 8 महीने की बात करें तो अगर आज नोटिफिकेशन आता है तो हो सकता है 6 महीने का टाइम नहीं मिले। पिछली बार जब नोटिफिकेशन आया था और पेपर की बात करें तो नोटिफिकेशन से एग्जाम तक का जो अप्रोक्सीमेट मुझे जितना सा ध्यान आ रहा है, लगभग 100-110 दिन का ही टाइम मिला था आपको, लगभग 3 महीने तक का टाइम आपको दिया गया था, 3.5 महीने का। लेकिन सिलेबस अगर सही तरीके से करना चाहते हो तो इतना टाइम आपको चाहिए। अगर आपने गवर्नमेंट जॉब की तरफ जाना है और आपका टारगेट है फिक्स है, और सूचना सहायक या सिस्टम असिस्टेंट में आपको लगे कि थोड़े मार्क्स कम लग रहे हैं तो आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए। आज की जो प्रिपरेशन है यही आपके काम आएगी फाइनल सिलेक्शन तक। जैसे मान लो नोटिफिकेशन आ जाता है ना, तो नोटिफिकेशन के बाद सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है कि आप ये तय नहीं कर पाते प्रॉपर तरीके से कि मुझे किस तरीके से स्टडी करनी चाहिए। अब कैसे भी करो, सेल्फ स्टडी करो, मैं मानता हूं सेल्फ स्टडी करो। अगर आपको लगे कि सेल्फ स्टडी से नहीं हो पा रहा है तो फिर कहीं ना कहीं आप कोचिंग सेंटर पे सॉरी कहीं ना कहीं आप इस चीज की हेल्प ले सकते हो। लेकिन दो ही चीजों पर काम करिए। सबसे पहली चीज क्या है, लर्निंग, और दूसरा जितनी ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो, टेस्ट लगा सकते हो। ये सारा का सारा गेम है केवल और केवल लर्निंग आपकी अच्छी होनी चाहिए, रेगुलर आपके क्या होने चाहिए, टेस्ट होने चाहिए। दोनों चीजें अगर बेहतर तरीके से कर जाते हैं तो computer instructor का जो सिलेबस है वो आपके लिए आसान हो सकता है। राधे राधे रितु, बिल्कुल। बसंती कुमार है, गोपाल परिहार जी बिल्कुल, जय श्री कृष्णा। तो अपन बात करेंगे कमेंट पे, पहले ये देखिएगा। तो ये पूरा सिलेबस है computer instructor का। अब computer instructor की बात करें तो ये जो सिलेबस अगर आप सही तरीके से पढ़ना चाहते हैं, लर्निंग और टेस्ट की अगर बात करें तो इतना टाइम आपके पास होना चाहिए। अब इस टाइम में भी महीने तो निकल जाते हैं, सालों साल भी निकल गए। सोच के देखो कि सर मैं पिछले 2018 में पेपर दिया था सूचना सहायक का, फिर मैं अब दे रहा हूं, तो सालों साल भी निकल गए, ये 6-8 महीने भी निकल जाएगी, ये भर्ती भी आ जाएगी, चली जाएगी। लेकिन उद्देश्य क्या होना चाहिए कि ये जो आने वाले 6 से 8 महीने हैं, मैं ज्यादा नहीं कह रहा, लेकिन कम से कम पर डे आप 3 से 4 घंटे स्टडी में दीजिए। 4 घंटे फिक्स करिए। मान लो आप कोई जॉब कर रहे हैं तो उसको भी करिएगा, कोई घर के काम है, जो भी एक्स्ट्रा चीजें कर रहे हो बिल्कुल करिएगा। इनको 2 टाइम में भी डिवाइड कर सकते हो, 2 घंटे सुबह दे दिया, 2 घंटे शाम को दे दिया। इस 4 घंटे को अब की बार मेरे अकॉर्डिंग आप इसको 3 और 1 में डिवाइड कर लो। 3 घंटे आप अच्छे तरीके से पढ़ाई कर लो, 1 घंटे आप क्या कर लो, उस चीज की प्रैक्टिस कर लो। जैसे ही वैकेंसी जाए पास में, नोटिफिकेशन आ जाए, पेपर का पता चल जाए, तो फिर इस टाइम को आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हो, सेट कर सकते हो। इससे आपका पता है क्या होगा, एक तो मेंटल मतलब दिमाग पे कोई बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं होगा कि मुझे पढ़ना है, मेरा पेपर आ गया, ये हो गया, वो हो गया। क्योंकि पेपर पास में होता है ना, तो सबसे ज्यादा टाइम जो कंज्यूम होता है वो किस चीज पर होता है कि मैं करूं क्या, ये भी रह गया, ये भी रह गया, ये भी रह गया। जब पेपर में जाते हैं ना तो अब ये लगता है कि उस गेट में एंटर करने की परमिशन दी जा रही है, फिर भी स्टूडेंट्स कह रहा है कि मैं थोड़ा कुछ और पढ़ लूं। इस पोजीशन से बचने के लिए आपको पहले से प्लानिंग करनी पड़ेगी। बेहतर प्लानिंग अगर आपकी होगी तो फिर आप आराम से सिलेबस को बढ़िया तरीके से समझ सकते हैं। कोई भी कोचिंग सेंटर राजस्थान या पूरे देश की बात करें तो कोई भी कोचिंग सेंटर अपने स्टूडेंट्स के साथ।
गलत नहीं चाहता। आप मेरे से पढ़ रहे हो तो मैं कभी नहीं चाहता कि आपके साथ प्रॉब्लम आए या हम आपको जो रिजल्ट मतलब भी जितना भी आपको मतलब पढ़ाया जाए उसमें आपको कहीं प्रॉब्लम आए। लेकिन प्रॉब्लम सबसे बड़ी कहाँ आती है कि हम इस टाइम के अंदर प्रॉपर तरीके से क्या नहीं कर पाते, प्रैक्टिस नहीं कर पाते। कोचिंग सेंटर ने पढ़ा दिया, अपनों ने बढ़िया तरीके से पढ़ लिया, लेकिन कोचिंग सेंटर का काम क्या है, सिलेबस कंप्लीट करवाना। स्टूडेंट ने सिलेबस कंप्लीट कर लिया, लेकिन दूसरा जो फेज है वो आता है टेस्ट का। अब क्लास टेस्ट हो गया, मान लो आज टेस्ट सब्जेक्ट टॉपिक कंप्लीट हुआ, आपका टेस्ट हो गया, फिर हुआ टेस्ट हो गया। एक उस टेस्ट का होना और एक कंप्लीट सब्जेक्ट के वाइज आपको प्रॉपर तरीके से प्रैक्टिस करना, दोनों में फर्क होता है। देखिए सिलेक्शन तभी ले पाओगे जब आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी होगी। मैं जैसे मान लो अगर पढ़ाने की भी बात करें, मैं मेरा एक छोटा सा एग्जांपल दूं कि मुझे याद तो है चीजें, लेकिन मुझे कहा गया मैंने कभी पढ़ाया ही नहीं कि आज आप पढ़ाओ, मुझे तो पता ही नहीं चलेगा कि पढ़ाना कैसे चाहिए। इसलिए सबसे मेन चीज क्या होती है कि जब आप किसी चीज को करो तो उसके साथ आपको याद है तो उसकी प्रैक्टिस भी, इंप्लीमेंटेशन जरूरी है। और कंप्यूटर सब्जेक्ट के आप बच्चे हो कि हर एक चीज को इंप्लीमेंट करना आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए कि अगर ऐसी परिस्थितियां अगर आती है तो सवाल कैसे है। क्योंकि 2018 से 2024 की अगर मैं तुलना करके बताऊं, मैं सारे पेपर देखता हूं, कोई भी पेपर हुआ, चाहे कंप्यूटर सब्जेक्ट का है चाहे नहीं है, टेक पार्ट है, नॉन टेक पार्ट है, लेकिन डिपार्टमेंट या गवर्नमेंट क्या कर रही है, हर बार कुछ ना कुछ नया इसमें क्या कर रही है, चेंज कर रही है। इन चीजों को अपने को समझ में आता है तब तक वो टाइम चला जाता है। पेपर वाले हॉल में बैठे हो तो पेपर मुश्किल लगता है, घर आके देखते हो तो पेपर आसान लगता है। सर पेपर लेंदी हो जाता है, ओएमआर भरने में गलतियां हो जाती है। ये सारी की सारी कमियां एक चीज ही दूर कर सकती है, वो आपके जितने टेस्ट आप लगाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, वहीं से हो सकता है। बाकी तो देखो भाई, आप सब बढ़िया तरीके से तैयारी कर रहे हैं और बेहतर तरीके से आप जानते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब ये था कि इन चीजों के लिए basic computer instructor का अगर आप कोई बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये basic computer instructor का दोस्तों जो बैच है ये कल 6 मार्च से, कल 6 मार्च से basic computer instructor का बैच है, ये कल से स्टार्ट हो रहा है 6 मार्च से। अगर कोई यहाँ ऑफलाइन आना चाहे तो ऑफलाइन क्लासेज भी ज्वाइन कर सकता है, ऑनलाइन क्लासेज भी ज्वाइन कर सकता है। 6 मार्च से बैच स्टार्ट होगा। इसकी जो फीस है वो रहेगी two two triple nine, two triple nine. लेकिन अगर बात करें 10 मार्च तक, अगर बात करें 10 मार्च तक अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करते हैं तो इसकी फीस रहेगी Two one double nine, two one double nine. तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। कल से इसमें लाइव क्लासेज रहेगी दोस्तों, और लाइव क्लासेज का मैं थोड़ा सा मेथड बता देता हूं कि जैसे ही क्लास स्टार्ट होगी उस समय अगर आप क्लास लाइव अटेंड नहीं कर पाते तो रिकॉर्डेड रूप में मिल जाएगी। इस बैच की जो वैलिडिटी रहेगी वो कम से कम, अगर मान लो पेपर हो गया तो ठीक है, नहीं तो 24 महीने तक आप इस बैच को एक्सेस कर सकते हैं। ये मेरा पहला बैच होगा जिसकी वैलिडिटी आपको इतने टाइम तक दी जा रही है, क्योंकि स्टूडेंट सोचता है कि अगर मान लो एक साल तक पेपर नहीं हुआ, छह महीने में पेपर नहीं हुआ तो मेरा बैच का है, तो 24 महीने तक computer instructor का जब तक पेपर नहीं होगा तब तक ये बैच का एक्सेस आपके पास, सबके पास रहेगा। तो ये बैच है, अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप 10 मार्च तक इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और जब आप एप्लीकेशन में जाकर देखें तो वहां पर बाकायदा लिखा हुआ कई बैच चल रहे हैं computer instructor के, लेकिन अगर एप्लीकेशन में जाकर देखें जहां लिखा हो 6 मार्च इस बैच को आप ज्वाइन करिएगा, जिसमें रोजाना की लाइव क्लासेज रहा करेगी। और लाइव क्लासेस के साथ साथ अब की बार इसमें स्पेशल बैच में क्या रहने वाला है, एक तो क्लासेज देखो लाइव है, सिलेबस तो करना ही करना है, उसके बाद जितने भी पीवाईक्यू है, पीवाईक्यू जितने भी पेपर हुए हुए हैं, कोशिश मेरी रहेगी कि उनका मैं वीडियो सॉल्यूशन भी पूरा आपको प्रोवाइड करवा दूं। टेस्ट सीरीज में लगभग पूरे इस कोर्स के दौरान सत्तर टेस्ट रहेंगे, सत्तर टेस्ट मैं आपको दूंगा कंप्लीट इस पूरे के अंदर, यानी कि जो टेस्ट सीरीज है उसको आपको ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है दोस्तों। इनमें हमारे पास अगर मान लो मैंने कहा सत्तर टेस्ट की बात की, पीवाईक्यू की बात की और लाइव बैच की बात की, इसमें अगर किसी को भी कोई डाउट लगता है तो आप कर सकते हैं। लेकिन एक बैच अगर बात करें कि अगर senior instructor की भी आप तैयारी करना चाहते हैं तो ये बैच भी क्या हो रहा है कल से स्टार्ट, लेकिन इस बैच की जो फीस रहेगी वो थ्री ट्रिपल नाइन ही रहेगी। बैच की फीस क्या रहेगी, थ्री ट्रिपल नाइन ही रहेगी। तो ये छोटी सी जानकारी थी भाई बैच के बारे में। अगर आपका हो कि मुझे करना है तो आपके लिए बैच बेस्ट है, और कल इसके अंदर लाइव क्लास स्टार्ट हो जाएगी। और मैं जो इसके अंदर जो कंप्लीट करवाऊंगा वो आपको इसके बीच बीच में क्लासेज आपको यूट्यूब पे भी देखने को मिलेगी। तो आपको लगे कि हाँ सर मुझे पहले देखना है ये क्लासेज किस तरीके से करवाया जा रहा है, तो उसकी क्लासेज आपको आने वाले टाइम में यूट्यूब पे भी देखने को मिलेगी। देखो आप अपनी अच्छे तरीके से श्योरिटी करिएगा, जब तक ये लगे कि हाँ ठीक है मुझे पढ़ना है और इन टीचर्स का पढ़ाया वो मुझे समझ में आता है, तभी आप ज्वाइन करने में फ़ायदा है। अदरवाइज देखो दोनों चीज़ें खराब होती है। पैसे चलो ठीक है समय के साथ अलग चीज़ है, जो कुछ समय खराब हो रहा है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए टाइम ज़ाया नहीं करना है। कहीं से भी करो, सेल्फ स्टडी करो, कहीं से करो, यूट्यूब से करो, कोचिंग किसी और से, कहीं से भी करो, लेकिन स्टार्ट कर दो, ये मौका फिर हाथ से निकल जाएगा कहीं ना कहीं। ठीक है, अब अगर बात करें तो कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं सर ia का रिजल्ट कब आएगा। देखो ia का रिजल्ट मुझे लगता है कि थोड़ा सा अब टाइम लगेगा, बाकी हो सकता है बेकल ही आ जाए। अभी दिनेश बोर्ड में चेयरमैन साहब है वो बहुत एक्टिव है, स्टूडेंट को इधर उधर भटकना नहीं पड़ता किसी चीज़ के लिए, कौन सी भर्ती कब आ रही है, तो उनका बहुत बढ़िया सिस्टम है। ट्विटर आप फॉलो करिए उनको, ट्विटर पर कोई भी डिपार्टमेंट से संबंधित भर्ती है वो पहले आपको बता रहे हैं सारी चीज़ें, और मैं मानता हूँ कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं स्टूडेंट के लिए। और गवर्नमेंट भी बढ़िया तरीके से ये काम कर रही है कि जो पेपर लीक की बात हो रही है, कुछ भी बात हो रही है, इन पे मुझे लगता है कि अपने लिए स्टूडेंट के लिए बेनिफिट वाली चीज़ें हो रही है। बाकी तो देखो भाई टाइम की बात है, कल क्या होना है। रितु कह रही है सर आईए में 94। रितु देखो आईए में अगर 94 क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो टाइपिंग तो करनी चाहिए, टाइपिंग तो करनी ही चाहिए आपको, बढ़िया तरीके से टाइपिंग करनी चाहिए। टाइपिंग में अगर कहीं रह गए ना तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, इसलिए टाइपिंग बढ़िया तरीके से करिएगा और तैयारी जो है ना उसको बढ़िया तरीके से। और अब की बार अगर computer instructor में अगर मान लो आपका किसी का टारगेट है ना, तो एक काम और भी करिएगा, एक काम और भी करिएगा कि कोई भी क्लास हो, कहीं से भी देख रहे हो, उस क्लास के जो नोट्स है ना, उन नोट्स को बनाओ ना, तो हर एक टॉपिक के बाद, हर एक टॉपिक के बाद कम से कम तीन से चार पेज, तीन से चार पेज खाली छोड़ दो। टॉपिक के बाद तीन से चार पेज खाली छोड़ के उसके बाद करो। इसका बेनिफिट क्या होगा कि जैसे मान लो मैं पढ़ा रहा हूं, मेरे यहां से आपने पढ़ा, कहीं और से आपने पढ़ा, और दो टीचर्स ने पूरा टॉपिक पढ़ाया, उसमें लगा कि इस टीचर ने ये वाली बात बताई है अलग से और इस टीचर ने ये वाली बात बताई, तो ये जो दो तीन पेज आपके बीच में खाली है ना, उसमें उन चीजों को लिख लो, कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको मिले तो। अपने पता है क्या करते हैं, जब क्लासेज हो तो प्रॉपर तरीके से इसको शेड्यूल नहीं करते हो, आप शेड्यूल नहीं करते हो, जब टाइम आता है रिवीजन का तब ढूंढना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है तो कोई रजिस्टर में कहीं लिख दिया, कोई रजिस्टर में कहीं लिख दिया, किसी को जगह मिली इस कोने में कुछ छाप दिया, किसी को जगह मिली इस कोने में कुछ छाप दिया, तो रिवीजन प्रॉपर तरीके से होता नहीं, और फिर आदमी क्या है अंदर से परेशान होता है कि ये बात मैंने कहाँ लिखी थी। इसलिए हर टॉपिक के बारे में, टॉपिक का कोई सवाल भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ना, तो इन चार तीन चार पेज में उसको लिख के छोड़ दो ताकि रिवीजन के समय वो चीजें आपके सामने आ जाए। चौपाल जहांगीर नमस्कार जी। तो इन चीज़ों पर थोड़ा भी अगर आप चाहें तो बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। बैच की मैंने जो इन्फॉर्मेशन थी वो सारी की सारी मैंने बता दी है। और प्रोग्रामर की अगर तैयारी कर रहे हैं तो प्रोग्रामर में लगे रहो। प्रोग्रामर की सीरीज मैं जल्द ही स्टार्ट करने वाला हूँ यूट्यूब पे, जिसमें पी वाई क्यू करवाऊंगा मैं आपको, ताकि आपको computer instructor में भी लगे कि हाँ अपने ये ये टॉपिक्स है तो इस तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं, तो उन पर भी अपन बात करेंगे। तो किसी स्टूडेंट को कुछ पूछना है IA के रिजल्ट के अलावा, तो रिजल्ट का तो मैंने बता दिया भाई आप सबको।
एमबीसी स्थान में फाइनल हो सकता है क्या? बिल्कुल देखो, एमबीसी की बात करें, मैं ये तो नहीं कह सकता कि फाइनल नहीं होगा, या मैं नहीं भी कह सकता फाइनल होगा। वो फाइनल जिस दिन रिजल्ट आ जाता है ना, फाइनल किसको कहते हैं? फाइनल कहते हैं कि सर मेरा रिजल्ट है, मेरा फाइनल सिलेक्शन हो गया। आजकल तो स्टूडेंट उस पर भी कम विश्वास करने लगे, जैसे काफ़ी दो तीन दिन से चल रहा है ना, जैसे पेपर लीक वालों का, तो कोई कुछ नहीं होता, फाइनल कुछ नहीं है। फाइनल वही है जिस दिन सिलेक्शन हो जाए, जॉब पे जाने लग जाओ, वही चीज़ें फाइनल है भाई, ठीक है। तो एक ना झूठी तसल्ली देना अपने आप को मुझे लगता है गलत है। चीज़ों को स्वीकार करना सीखो। मुझसे नहीं हो रहा, ठीक है, मुझसे नहीं हो रहा, लेकिन मैं इतना वहम में हूँ कि मैं आप लोगों को कह रहा हूँ कि मैं कर सकता हूँ, लेकिन मेरी आत्मा को पता है कि मुझसे नहीं हो रहा। तो ऐसा काम नहीं करिएगा, बड़े फेयर सिस्टम से काम करिए ताकि आपके लिए ये चीज़ें आसान हो। आज मैं आपको बोल दूं कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, फिर मैं नहीं कर पाऊँ ना, तो उससे बहुत बड़ा एक नुकसान होता है, अपना भी होता है और दूसरे का भी होता है। इसलिए टू दी पॉइंट, मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, मेरा सिलेक्शन होगा तो ठीक है, नहीं हुआ तो मैं और मेहनत कर लूँगा। इतनी प्लानिंग आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि हर दिन क्या है, एक चैलेंजिंग है। जो दिन सुबह से लेकर शाम तक होता है ना, उसमें बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं, छोटे कोई छोटे होते हैं, कोई बड़े होते हैं, बट अपने ने नौकरी वाले को बहुत बड़ा मान रखा है, इसलिए सबसे बड़ा चैलेंज ही अपने को ये लगता है। बट आप आप पूरे सिस्टम में देखो ना, तो छोटे छोटे चैलेंजेस इतने बड़े होते हैं जिनको आप करते करते पता ही नहीं चलता, पूरा जीवन छोटे छोटे चैलेंज से ही निकल जाता है। नौकरी तो मान लो कल मिल जाएगी, तो क्या लाइफ के चैलेंजेस खत्म हो जाएंगे? नहीं होंगे, ठीक है। हाँ जी गुरपाल जी बिल्कुल। आशीष कह रहा है सर ऑफलाइन वाले बैच कब से स्टार्ट होगा? बिल्कुल आशीष, मैं बता दूंगा आपको ऑफलाइन बैच के लिए, ठीक है, हो गया के लिए। तो ये जानकारी थी बैच के बारे में। मिलते हैं दोस्तों इसी तरीके की एक और नई क्लास के साथ, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार। बट आप ये क्लास अपने।